हरिओम, आप लोगों का MAYA GRAPHICS में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को आईडी कार्ड को कैसे क्रिएट करना है उसके बारे में बता रहा हूँ। सो, इसमें क्या है, सब ए टू जेड काम क्या है ऑटोमेटिकली हो जाता है। तो इसको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, आप ध्यान से उसको स्टेप को फॉलो करना है तो आसानी से क्या है कम टाइम में मैक्सिमम रिजल्ट आपको मिल जाता है। अभी एक नया फाइल लेता हूँ। नया फाइल के लिए क्या है, फाइल में जाके न्यू फाइल बोल दो आप। सो, अभी इसमें क्या है, यूनिट क्या है मिलीमीटर में रखा हुआ है। सो, इसको साइज़ क्या है fifty four by eighty five लेता हूँ और रेजोल्यूशन क्या है थ्री हंड्रेड रखा है। कलर मोड आर जी बी है। अगर आप डिजिटल वगैरह के लिए, डिजिटल प्रिंट के लिए आप लैब के लिए भेज रहे हो तो आर जी बी रखना है। नॉर्मल डिजिटल प्रिंट पे आप भेज रहे हो तो सी एम आई के रख के भेजना है। सो, अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, आर जी बी रखा है, वाइट बैकग्राउंड रख के इसको ओके बोल देता हूँ। यानी ये क्या हो गया, एक आईडी कार्ड का साइज़ का एक फाइल आ गया। अभी इसको कुछ ऐसे ही नॉर्मल एक डिज़ाइन कर लेता हूँ। अभी एफ सेवन में आके इसको क्या है एक बैकग्राउंड के लिए थोड़ा डिज़ाइन बनाता हूँ। सो अभी इसको क्या है एक सर्कल ले लेता हूँ ऐसे ऊपर से। सो ऐसे ले लेता हूँ। सो इसमें क्या करो आप, बैकग्राउंड को इधर क्लिक करो, क्लिक करके एक थोड़ा लाइट ब्लू में एक शेड लेता हूँ, कौन सा भी एक शेड ले लो आप। ओके ओके बोलने के बाद अभी एक सेपरेट लेयर लेता हूँ। इधर क्लिक करने से क्या होता है, एक एम्प्टी लेयर बनता है, खाली लेयर बना हुआ है। इसको कंट्रोल बैक स्पेस देना है। कंट्रोल बैक स्पेस देने के बाद क्या है, ऐसे एक कलर आ जाता है। अभी एलिप्स टूल लेके इस सिलेक्शन को क्या है थोड़ा नीचे लेता हूँ, इस तरफ इस तरफ ऐसा नीचे लेके थोड़ा एंगल क्रिएट करता हूँ। इधर क्रिएट करके अभी इसको और एक एक लेयर लेता हूँ। लेयर लेके इसको आप क्या करो, कलर क्या है थोड़ा ऐसे बैकग्राउंड में आके थोड़ा डार्क कर लेता हूँ। इधर थोड़ा डार्क करके इसको क्या है कंट्रोल बैक स्पेस बोल देता हूँ। अभी इस लेयर को आप क्या करो, कंट्रोल ओपन ब्रैकेट बोलो तो नीचे आ जाता है। सो इन दोनों को सिलेक्ट करके मर्ज कर लेता हूँ। कंट्रोल ई बोलो, मर्ज हो जाता है। अभी इसको आप मूवमेंट कर सकते हैं। कंट्रोल टी बोल के थोड़ा वाइड करना है तो थोड़ा वाइड कर लो, ऐसे ऐसे थोड़ा वाइड कर लेता हूँ। ओके, इतना करके इधर रखता हूँ। अभी नेक्स्ट क्या है, और एक एक क्या है इधर ऐसे एक नीचे एक स्ट्रिप जैसा लेता हूँ। इधर ऐसे एक नीचे स्ट्रिप जैसा लेके इसको क्या है कौन सा भी एक मरून कलर दे देता हूँ इधर। सो रेड में आता हूँ, इधर आके इधर मरून में ऐसे क्लिक करके ओके बोल देता हूँ। ओके बोलने के बाद अभी जो बैकग्राउंड है इसी के ऊपर मैं कंट्रोल बैक स्पेस बोल देता हूँ, उसके ऊपर ही आ गया। आपको जो साइज चाहिए उस साइज से आप कर सकते हैं, अलग लेयर लेके करना आप। ओके, अभी इसमें क्या है कुछ मैटर टाइप कर लेता हूँ मैं। अभी चाहे तो आप इसके साथ इसको मर्ज कर लो, आप सब मर्ज कर लो, यानी सिंगल लेयर हो गया। सो अभी इसको थोड़ा जूम कर लो आप। जूम करके क्या है अभी मैं इधर मैटर टाइप करता हूँ। टेक्स्ट टूल लेके इधर क्लिक करो आप। क्लिक करने के बाद अभी इसको क्या है फॉन्ट साइज एक ट्वेल्व रखता हूँ, बाद में उसको चेंज करेंगे।
अभी इसको क्या है, विद्या भारती करके नाम दिया है। कंट्रोल टी बोलता हूँ, जितना आपको बड़ा छोटा जैसा करना है वैसे आप चेंज कर सकते हैं। चेंज करके इधर मैं ऊपर लेता हूँ, इसको कंट्रोल ए बोलो, कंट्रोल ए बोलने से सिलेक्ट ऑल होता है, विड्थ में सेंटर कर लेता हूँ, कंट्रोल डी बोलो। इसी को क्या है आर्ट के साथ ऐसे ड्रैग भी कर सकते हैं आप। ड्रैग करके अभी के लिए क्या है इसको कंट्रोल टी बोलो, थोड़ा छोटा कर लेता हूँ फॉन्ट, छोटा करके इसको आप क्या करो कर्सर इसके अंदर रखो, यानी अलग अलग लेयर लेके ही मैटर रेडी करना है, तो आसानी से आप उसको क्या है चेंजेस कर सकते हैं। सो अभी इसको कुछ टाइप करता हूँ, विद्या विद्याधनम सर्व सर्वधन सर्व धन प्रधानम, पी आर ए प्रधानम। अभी इसका अलाइनमेंट क्या है, लेफ्ट में है। सो टेक्स्ट टूल लेके इसको मैं सेंटर बोल देता हूँ। सो इसको फिर से कंट्रोल ए बोलो, विड्थ में सेंटर करता हूँ, कंट्रोल डी बोलो, इधर आके इसको क्या ऐसे इधर रखता हूँ, यानी सेंटर में है अभी ये। अभी एक ऐसे एक स्ट्रिप लेता हूँ, स्ट्रिप थोड़ा बड़ा भी लेके आप आराम से कर सकते हैं। अभी इसको स्ट्रिप लेके इसको मैं क्या करता हूँ, अभी एक इधर फाउंटेन फिल से एक ग्रेडिएशन कर लेता हूँ। इधर क्या है, इधर आके इधर आप क्या करो ग्रेडियंट करके है, ग्रेडियंट के अंदर आने के बाद क्या करो इसको डिग्री क्या है जीरो ले लेता हूँ, तो स्ट्रेट आता है। इसके अंदर क्लिक करो, क्लिक करने के बाद आपको जो कलर चाहिए वो कलर आप इधर सेलेक्ट कर लो। अभी कलर क्या है मैं रेड ले लेता हूँ, रेड ले लो, नहीं तो अभी एक ब्लू ही ले लेता हूँ। लेके इसको ओके बोल दिया। अभी इस पॉइंट को इस तरफ लेके आओ और एक एक पॉइंट इधर क्लिक करो तो सेम कलर का आ जाता है। इस पॉइंट को निकाल देता हूँ। सो इसको टोटल ऐसे लेता हूँ। ये जो ओपेसिटी है ट्रांसपेरेंट बना हुआ है, सो इसका ओपेसिटी क्या है पूरा डार्क कर लेता हूँ। इसको डार्क करने के बाद अभी बीच में एक इधर एक पॉइंट रखता हूँ, यानी इसको क्या है फिफ्टी पे रखना है तो सेंटर में आता है। इसका जो ओपेसिटी है, ये जो ऊपर का पॉइंट है, इधर भी एक आप पॉइंट कर लो एक, सो बीच में इधर पॉइंट कर लेता हूँ, ये भी फिफ्टी में है। इसको अभी मैं क्या करता हूँ, इसका ओपेसिटी क्या है पूरा निकाल देता हूँ ऐसे। इस पॉइंट को सिलेक्ट करके करना है। अभी देखो इस पॉइंट को आपको सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट करके बाद में ओपेसिटी कम करना है तो उधर कम हो जाता है। ओके, इधर और एक एक पॉइंट कर लेता हूँ मैं। इसको क्या है एक सेवेंटी पे रखता हूँ, इसको क्या है थर्टी पे रखता हूँ, तो क्या है दोनों तरफ थर्टी का गैप आया हुआ है। सो इसका जो ट्रांसपेरेंट, इस पॉइंट को क्या है ट्रांसपेरेंसी लेके इसे फुल ट्रांसपेरेंट कर लो आप। सो इसको ओके बोल सकते हैं। अभी अभी देखो ये दोनों तरफ क्या है ऐसे ट्रांसपेरेंट हुआ है। ओके, ये आपको समझ में आ गया। ये ऊपर का पॉइंट सब क्या करता है ओपेसिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं हम, और नीचे के पॉइंट्स में क्या है कलर्स चेंजेस कर सकते हैं। ओके, ये आपको समझ में आ गया। इसको ओके बोल देता हूँ, इसको ओके बोल दो आप।
इसको ओके बोलने के बाद इसको कंट्रोल टी करता हूँ। कंट्रोल टी करके थोड़ा थिकनेस क्या है इसका बड़ा है, इसको थोड़ा थिकनेस थोड़ा कम कर लेता हूँ इसे। ओके, थोड़ा थिकनेस आप क्या है इसे जूम करके कर सकते हैं। इसका थिकनेस थोड़ा कम कर लिया। कम करने के बाद इसको क्या है थोड़ा ऊपर ले लेता हूँ। ओके, ऐसे जितना आपको चाहिए वैसे आप एडजस्ट कर लो। अभी इसका जो कलर है इसको चेंज कर लेता हूँ। इसका कलर, टेक्स्ट का कलर क्या है रेड कर लिया मैंने। सो इसको भी एम्बोस वगैरह सब कर सकते हैं आप। अभी के लिए क्या है वैसे ही नॉर्मल रख रहा हूँ मैं। सो इतना होने के बाद आपको क्या करना है, अभी एक फ़ोटो के लिए जगह छोड़ना है। इसमें अभी फ़ोटो लगाना है। फ़ोटो लगाने के लिए अभी मैं क्या करता हूँ, एक एक सिलेक्शन ऐसे ले लो, ऐसे सिलेक्शन ले लेता हूँ। लेके एक नया लेयर बनाओ। लेयर बना के आप क्या करो, इसको कंट्रोल बैक स्पेस देना है। तो क्या हुआ, जो बैकग्राउंड कलर है वो आ गया। कंट्रोल डी बोलता हूँ इसको। इसका सिलेक्शन क्या है, कंट्रोल टी करो। कंट्रोल टी करके आपको जो साइज देना है वो साइज आप इधर दे सकते हैं। ये इधर आपको क्या रहता है, परसेंटेज में रहता है। ओके, ये परसेंटेज में रहता है तो विड्थ और हाइट थोड़ा कंफ्यूजन होता है। सो इसको आपको क्या करना है, माउस राइट क्लिक करके इसको आप क्या करो, अभी के लिए मिलीमीटर कर लेता हूँ। आपको कौन सा यूनिट चाहिए वो यूनिट आप कर सकते हैं। सो इतना इसमें आके अभी मैं क्या करता हूँ, इसको एक साइज देता हूँ, एक eighteen by twenty two M M देता हूँ मैं। Eighteen by twenty two eighteen by twenty two M M दे के इसको अप्लाई बोलता हूँ। इसको क्या है अभी बीच में रखना है तो इसको कंट्रोल ए बोलो। कंट्रोल ए बोल के विड्थ में सेंटर करता हूँ। विड्थ में सेंटर करने से क्या हो गया, वो फोटो क्या है ऐसे बीच में आ गया। इसको ऊपर नीचे आप आपको जितना चाहिए उतना आप सेट कर लो। सो अभी नेक्स्ट आपको क्या करना है, अभी जो विद्या भारती है, अभी जो विद्याधनम सर्वधनम प्रदानम करके लिखा हुआ है, इन सबको मुझे क्या करना है, बैकग्राउंड्स के साथ मर्ज करना है। ओके, जो हर एक कार्ड में चेंज होता है, जो वेरिएबल है उसको एक ही अलग अलग लेयर रखना है। ओके, अभी मैं इसको क्या है ऐसे बैक इसको और इसको शिफ्ट के साथ क्लिक करो और जो इस ये सब सिलेक्ट करता हूँ, इसको एक छोड़ना है, कंट्रोल ई बोल दो आप। अभी इन सबको मर्ज करने के बाद जो वेरिएबल है उसको अलग लेयर बनाना है। ओके, सो अभी इसको मैं इधर क्लिक करता हूँ। क्लिक करके अभी क्या है टेक्स्ट टूल लेके टेक्स्ट टूल लेके इधर क्लिक करना है। क्लिक करके अभी मैं क्या देता हूँ, एड्रेस वन एड्रेस टू करके दो लाइन बनाता हूँ। इधर क्या है एड्रेस वन एड्रेस वन बोले तो अभी देखो आपको इसमें क्या करना है, अभी इधर फॉन्ट का साइज आपको एड्रेस में कौन सा चाहिए वो सब आप इधर ही फिक्स करना है। सो अभी इधर टेक्स्ट में आता हूँ। टेक्स्ट में आके अभी मैं एरल तो रखा है, सो जो ब्लैक है इसको रेगुलर कर देता हूँ।
ओके, नहीं तो इसको आपको थोड़ा बोल्ड चाहिए तो आप क्या है इधर ऐसे बोल्ड कर सकते हैं। बोल्ड करने के बाद अभी इसको क्या है थोड़ा फॉन्ट भी क्या है छोटा कर लेता हूँ, एक दस पॉइंट रखता हूँ। दस पॉइंट रख के इसको क्या है कलर थोड़ा चेंज कर लेता हूँ। कलर क्या है इसको वाइट कर लेता हूँ। अभी इधर इसको इस पे रख रहा हूँ तो इसको क्या है टेक्स्ट का जो कलर है इसको वाइट कर लेता हूँ। ओके, वाइट करने के बाद इसका जो टेक्स्ट का जो अलाइनमेंट है ये सेंटर कर लेता हूँ। ये बहुत ध्यान रखना है। इसको सेंटर रखेंगे तो जो भी वो वेरिएबल आने वाला है वो सब सेंटर में आता है। कंट्रोल ए बोलो, विड्थ में सेंटर कर लेता हूँ। कंट्रोल डी, इसमें आप क्या करो फिर से आल्ट पकड़ के ऐसे और एक एक ड्रैग करो, आप ड्रैग करके इधर छोड़ दो। कंट्रोल ए, इसको भी क्या है विड्थ में सेंटर करता हूँ, कंट्रोल डी करता हूँ। इसमें थोड़ा ऊपर चाहिए तो ऐसे आप जो भी चाहिए वो कीबोर्ड से आप क्या है ऐसे एडजस्ट कर लेना। ओके, ये एड्रेस वन एड्रेस टू करके देना है। जो नीचे जो लेयर है इसको क्या है एड्रेस टू दे देता हूँ। ओके, ये हो गया। अभी ये जो लेयर है, अभी ये फोटो का लेयर है, इसको इधर नाम चेंज कर लेता हूँ मैं। इधर क्या है फोटो करके दे देना। अभी जो भी मैं टाइप कर रहा हूँ सब कैपिटल में टाइप कर रहा हूँ, आपको जैसा चाहिए वैसे आप कर सकते हैं, लेकिन जहाँ पे जिस फॉन्ट में जैसे आपने टाइप किया है उसको फॉलो करना है। ओके, अभी ये क्या हुआ, एड्रेस वन हुआ, एड्रेस टू हुआ। अभी नेक्स्ट आपको क्या करना है, रोल नंबर लेता हूँ। अभी टेक्स्ट टूल में आता हूँ, आके इधर क्या करो कलर में इसे ब्लैक कर लेता हूँ। ब्लैक करके बाद में इधर आके आप क्लिक करो, क्लिक करके अभी क्या है roll number dot number. Okay, roll number लिया। रोल नंबर लेने के बाद क्या है इसको ऐसे इधर ले लो, इधर आपको जहाँ पे चाहिए उधर आप रख लो। सो रोल नंबर होने के बाद आपको क्या चाहिए, इसको थोड़ा ऐसे जूम कर लेता हूँ। ओके, थोड़ा जूम कर लेना आप। जूम करके अभी मैं इधर रखता हूँ, रोल नंबर हो गया। सो अगर गाइडलाइन रखना है तो ऐसे रेफरेंस के लिए आप गाइडलाइन रख सकते हैं। सो आल्ट पकड़ के ऐसे ड्रैग कर लो। रोल नंबर होने के बाद क्या करना है, रोल नंबर होने के बाद डिवीजन रखता हूँ। इसमें कर्सर रख के आप क्या करो, डिवीजन डी आई वी बता दिया मैंने। सो इसको भी अलाइनमेंट, इसका जो अलाइनमेंट है इसको लेफ्ट ही रखता हूँ। इसको भी टाइप करने के बाद आप क्या है लेफ्ट रखो। ये जो भी वेरिएबल जो नहीं है वो सब मर्ज होगा। अभी ये भी इसमें क्या है रोल नंबर और डिवीजन करके जो लिखा हुआ है ये सब मर्ज हो जाएगा। ओके, आल्ट पकड़ के और एक एक ड्रैग करो आप। डिवीजन होने के बाद आपको क्या चाहिए, फ़ोन नंबर चाहिए। तो अभी इसको क्या है फ़ोन टाइप करता हूँ। कर्सर रखना है, पहले कर्सर रख के कंट्रोल ए बोलो तो सिलेक्ट ऑल होता है। इसको फ़ोन करके टाइप करता हूँ। ओके, ये तीनों हो गए अभी। ओके, अभी इसके सामने क्या करता हूँ और एक गाइडलाइन इधर रखो। इसको डिफरेंशिएट करने के लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर इस पे क्या है, इधर एक ऐसे एक स्ट्रिप जैसा लेता हूँ, लेके आप क्या करो, इसको एक अलग लेयर लेता हूँ, फिर से अलग लेयर लेके आप क्या करो, इसको ब्लैक लेना है तो इधर देखो एक्स करने से क्या है इंटरचेंज हो रहा है। ब्लैक लेके अभी मैं कंट्रोल बैक स्पेस देता हूँ तो इधर ये ब्लैक आ गया। सो इसको क्या है ऐसे इधर लगा देता हूँ। ओके, गाइडलाइन पे रख दो आप, आल्ट पकड़ के ऐसे ड्रैग करो और एक एक आ जाएगा। ओके, अभी और एक एक लेता हूँ। ओके, ये समझ में आ गया आपको। इस तरह क्या है थोड़ा अलग रख रहा हूँ मैं। ओके, सो चाहे तो आप क्या है इन तीनों को ऐसे मर्ज कर लो, मर्ज करके और थोड़ा थिन करना है तो थिन कर सकते हैं आप। कंट्रोल टी बोलता हूँ, थोड़ा जूम कर लो, जूम करके क्या है थोड़ा ऐसे थिकनेस उसका कम कर सकते हैं आप। सो कम हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ गया। सो इतना होने के बाद अभी देखो इसमें कौन सा भी वेरिएबल नहीं है, ये दोनों वेरिएबल है, ये तो तीनों वेरिएबल नहीं है। सो इनको अभी मैं क्या करता हूँ मर्ज कर लेना है। अभी जो लेयर है इस लेयर को, जो अभी ये डॉट डॉट जो बना है उस लेयर को, और जो फोन है उसको कंट्रोल से क्लिक करता हूँ, डिवीजन को करता हूँ, और क्या है इधर फोन करके है, फोन तो इधर है। अभी इन तीनों को क्या है मर्ज कर लेता हूँ। रोल नंबर को भी सिलेक्ट कर लो, सिलेक्ट करके कंट्रोल ई बोलो तो ये चारों एक ही हो गए। सो इसको क्या है थोड़ा ऐसे नीचे ले लेता हूँ। ओके, क्यों बोलो अभी इधर हमको क्या चाहिए, इधर नेम के लिए एक रखना है। ओके, कंट्रोल टी बोल के अगर आपको थोड़ा बड़ा लग रहा है तो जैसे छोटा बड़ा ऐसे कर सकते हैं आप। ओके, थोड़ा ऐसे नीचे प्रेस कर लेता हूँ थोड़ा। ओके, सो और थोड़ा नीचे ले लेता हूँ ऐसे। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इधर क्या है नेम एक देना है मुझे। सो नेम क्या है वेरिएबल है, नेम करके टाइप कर लिया। नेम को जो फॉन्ट जो कलर चाहिए वो कलर पहले से ही आप दे दो, पहले से ही नेम को क्या है वो कलर दे देना है आपको। सो इसको क्या है नेम में आपका, और जो नेम का जो अलाइनमेंट है उसको सेंटर रखता हूँ। ओके, नेम का जो अलाइनमेंट है वो लेयर को सिलेक्ट करके सेंटर रखना है। बाद में इसको कंट्रोल ए बोल के विड्थ में सेंटर करता हूँ। और जो फॉन्ट साइज आपको चाहिए, फॉन्ट का स्टाइल कौन सा चाहिए वो सब अभी दे देना है। इसको अभी मैं क्या करता हूँ, कौन सा भी स्टाइल आपको दूसरा चाहिए तो आप दूसरा दे सकते हैं। ओके, ऐसे नेम का स्टाइल चेंज कर सकते हैं आप। अभी इसमें साइज का भी बड़ा अगर चाहिए तो बड़ा दे सकते हैं आप। ओके, सो अभी स्टाइल में क्या है ऐसे ही एक नॉर्मली रखता हूँ मैं। ओके, ये ले लेता हूँ। ओके, नेम को इधर सेट करने के बाद कंट्रोल ए बोल के एक बार चेक कर लेना आप, विड्थ में सेंटर रखो, कंट्रोल डी बोलो। सो अभी देखो ये आपका कार्ड हो गया। कंट्रोल, अभी इसको क्या है आल्ट वी डी बोल देता हूँ तो गाइडलाइन डिलीट हो गया। गाइडलाइन डिलीट होने के बाद अभी क्या है ये नेम का हो गया। सो वेरिएबल कौन कौन से है अभी, फोटो है, नेम है, एड्रेस और एड्रेस वन एड्रेस टू है। अभी ये सब क्या है रोल नंबर वगैरह इधर टाइप कर लेंगे। अभी अभी इसको क्या है रोल नंबर। ओके, सो इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ मैं, इसका जो फॉन्ट साइज है इसको दस कर लेता हूँ, टेन रख देता हूँ। ओके, इसमें स्टाइल भी आपको कौन सा चाहिए वो आप रख सकते हैं। ओके, इतना रख के अभी मैं क्या करता हूँ, आल्ट पकड़ के ऐसे ड्रैग कर लो आप। ओके, तीनों में ऐसे आल्ट पकड़ के ड्रैग कर लिया तो डुप्लीकेट आ गया। अभी टेक्स्ट टूल लेके इसके बीच में रखो, कंट्रोल ए बोलो, डिवीजन देता हूँ। ओके, डिवीजन देके इसको आप लेफ्ट अलाइनमेंट कर लो, लेफ्ट रखता हूँ। ओके, लेफ्ट रख के इसके साथ सेट करना है इधर। ओके, इसको ऐसे लिया। सो इसको भी आप क्या करो, पहले ही लेफ्ट कर लो। लेफ्ट करके अभी इसमें क्या है, इसको ऐसे सेट कर लेता हूँ इधर। इसके लेवल पे लाने के बाद अभी इसको क्या है, कर्सर से इधर क्लिक करके फोन करके टाइप करता हूँ। ओके, अभी ये क्या हो गया, वेरिएबल्स कितने हो गए अभी, एक फोटो है, नेम है, roll number, division, phone number, address one, address two. अभी ये क्या हो गया, पूरा कार्ड आपका रेडी हो गया। ओके, अभी देखो आप इधर लेयर्स आप काउंट करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अभी इसको भी क्या है, अभी देखो ये जो ये लेयर है, इस लेयर को बैकग्राउंड के साथ मर्ज करना है। कंट्रोल के साथ आप बैकग्राउंड लेयर को क्लिक करो, पहले इसको सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट करके कंट्रोल के साथ बैकग्राउंड को क्लिक करो तो दोनों सिलेक्ट होता है। कंट्रोल ई बोल दो, यानी ये बैकग्राउंड के साथ मर्ज हो गया। अभी आपके लेयर्स कितने हैं, one two three four five six seven है। सेवन लेयर्स है या नहीं इसे चेक कर लेना आप, one two three four five six seven. Okay, इस तरह चेक करके अभी देखो आपका कार्ड पूरा बन गया। अभी इसको मैं क्या करता हूँ, फाइल सेव एज में आता हूँ। सेव एज में आके आप क्या करो, इधर इधर मैं डेस्कटॉप पे एक क्या है आईडी कार्ड करके एक फोल्डर बनाता हूँ। इधर क्या है, डेस्कटॉप पे आता हूँ, डेस्कटॉप पे आके एक नया फोल्डर बनाता हूँ, न्यू। इधर राइट क्लिक करना है, एम्प्टी स्पेस पे राइट क्लिक करके न्यू बोलना है, न्यू फोल्डर बोलता हूँ। फोल्डर बोल के इसको आप क्या करो, एक नाम दे दो, न्यू फोल्डर लेता हूँ। न्यू फोल्डर अभी इसको आईडी कार्ड करके नाम दे देता हूँ। ओके, सो इसमें आप इसको क्या है, इसे डबल क्लिक करो। ये फोल्डर ओपन होने के बाद अभी इसको क्या है, इधर कार्ड करके नाम देता हूँ। कार्ड करके नाम देके आपको ये ध्यान रखना है कि उसमें पी एस डी में सेव करना है। पी एस डी को एक्टिव रख के सेव बोल दो आप, तो क्या हो गया, ये फाइल पी एस डी में सेव हो गया। यानी ये काम आपका बन गया। अभी कार्ड रेडी हो गया। कार्ड रेडी होने के बाद आपको क्या करना है, एक्सेल में आना है। ओके, एक्सेल में आने के लिए अभी क्या है, एक्सेल इधर ओपन रखा है मैंने, सो इधर क्लिक करता हूँ। अभी क्या हो गया, अभी हम एक्सेल में आ गए। एक्सेल में आके आपको क्या है, डाटा शीट रेडी करना है। डाटा शीट को कैसे रेडी करना है वो बोलता हूँ मैं अभी। ओके, सो अभी इस इधर क्या है, थोड़ा स्पेसिंग लिया। अभी इधर आप क्या करो, इधर जो लेयर्स आप इधर वेरिएबल करके रखे हुए उसी नाम से टाइप करना है। एक तो नेम है, टैब दे दो। नेक्स्ट इसको जाता है एड्रेस, एड्रेस वन करके है, टैब देता हूँ। एड्रेस टू करके है, टैब दे दो। टैब देने के बाद इधर क्या है, रोल नंबर है। ओके, टैब दे दो। रोल नंबर होने के बाद आपको क्या करना है, डिवीजन देना। अभी देखो रोल नंबर में बीच में क्या है, पॉइंट दिया है मैंने, एंड में नहीं है, तो वो ध्यान रखना है। वो जैसा आपने इधर टाइप किया है उधर कार्ड में टाइप किया है उसी तरह इधर टाइप करना है। सो अभी रोल नंबर होने के बाद क्या है, डिवीजन है। डिवीजन होने के बाद क्या है, फोन है। फोन होने के बाद आप क्या है, फोटो है। ओके, इस तरह क्या है आपको सेट करना है। सो इसमें अभी इस तरह सेट कर लेता हूँ मैं। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इधर नेम में क्या देना है, नाम देना है। ओके, अभी समझो मैं अभी वैसे एक दो करके मैं दिखाता हूँ, बाद में जो ऑलरेडी रेडी करके रखा हुआ है उसको हम यूज़ करेंगे। वो कैसे रेडी करना है दिखाता हूँ आपको। अभी समझो एक रवि करके नाम है। ओके, समझो अभी विकास नगर। ओके, टैब देता हूँ, गोकुल रोड सेकंड लाइन में आ गया। सो अभी इसको गोकुल रोड गांव का नाम दे दो आप, हुबली करके दे दिया। अभी क्या है, रोल नंबर है, रोल नंबर वन रखता हूँ। डिवीजन क्या है, ये है, टैब दे दो। फ़ोन नंबर क्या है, फ़ोन नंबर आपका क्या है वो फ़ोन नंबर आप रख दो। ओके, फ़ोन नंबर रखने के बाद फोटो क्या है, फोटो अभी वन करके रखना, वन डॉट जे पी जी देना बहुत ज़रूरी है। एक्सटेंशन कौन सा आता है वो एक्सटेंशन देना है आपको। इस तरह क्या है, नंबर ऑफ फाइल्स आपको, नंबर ऑफ एंट्रीज, जितने भी एंट्रीज है वो आपके एंट्रीज इधर बनाना है। अभी मैं एक रेडी किया हुआ एक फाइल है उसको ओपन करके मैं दिखाता हूँ आपको। ओके, अभी इसमें देखो आप इधर क्या है, नेम करके है, नेम पे सब लोगों का नाम है इधर। इस तरह आपको क्रिएट करना है। एड्रेस वन में एड्रेस पहला एड्रेस है और सेकंड एड्रेस और गांव का नाम है सेकंड लाइन में। सो अभी रोल नंबर है, अभी डिवीजन है इधर, अभी फ़ोन नंबर भी है इधर, और इस बार क्या है ऐसे फोटोज भी है। इस तरह क्या है आपको डाटा रेडी करना है। डाटा रेडी होने के बाद आपको इस फाइल को सेव करना है, सेव एज बोलना है। सेव एज बोल के आपको क्या करना है, अभी देखो मैं जो अभी डेस्कटॉप पे हमने आईडी करके एक फोल्डर क्रिएट किया है, आईडी कार्ड करके, उसी में सेव करता हूँ। इसमें क्या है, लिस्ट करके नाम देता हूँ। लिस्ट करके नाम देके आपको क्या करना है, इधर सेव टाइप में क्या है आपको टेक्स्ट में टैब डिलिमिटेड करके एक फॉर्मेट है, इसको क्लिक करना है। क्लिक करके आप क्या करो, इसको सेव बोल दो।
अभी इसको एस बोलता हूँ। इतना सेव होने के बाद इस फाइल को ओपन नहीं रखना है, इस फाइल को क्लोज कर देना है। अगर ये ओपन है तो प्रॉब्लम होता है, इसको सेव कर दो आप, सेव करके क्लोज कर दो। अभी ये प्रोग्राम जो एक्सेल है उसको भी क्लोज कर देता हूँ। अभी क्या है, Photoshop में आ गए हैं। अभी हमारा क्या हुआ है, ये कार्ड रेडी हुआ है और जो नेक्स्ट स्टेप क्या हुआ है, डाटा लिस्ट रेडी हुआ है। अभी क्या है, फोटोज को क्रिएट करना है। अभी फोटोज कैसे करेंगे, अभी समझो मैं अभी इधर है एक फोटो लेता हूँ, अभी एक फोटो लेता हूँ। इस फोटो में क्या है, इसको क्रॉप टूल लेके, क्रॉप टूल लेना है आपका, जितने भी फोटोज है उसको उसको क्रॉप टूल लेना है, लेके इसको क्या है thirty five by forty five M M रखना है और उसका रेजोल्यूशन क्या है थ्री हंड्रेड रखना है। रख के आपको क्या करना है, आपको जितना पोर्शन चाहिए उतना पोर्शन आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके आपको क्या है ऐसे क्रॉप करना है, क्रॉप करके सेव करना है। ओके, जे पी जी फॉर्मेट में आपको सेव करके रखना है। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इसी तरह मैंने ऑलरेडी कुछ फोटोज बना के रखा हुआ है, उसी को मैं उस फोल्डर में कॉपी कर लेता हूँ। अभी क्या है, इस फाइल को क्लोज करता हूँ, नो बोल देता हूँ। अभी आपको इधर दिखाता हूँ, मैं आपको ओपन बोलता हूँ। अभी अभी देखो इधर क्या है, नंबर ऑफ फोटोज है, इसमें क्या है ऐसे अराउंड एक थर्टी एट फोटोज है। इन सबको सिलेक्ट करके आप कॉपी करो। कॉपी करके अभी जो फोल्डर क्या है आपका डेस्कटॉप पे आईडी कार्ड करके है। अभी डेस्कटॉप पे आता हूँ, डेस्कटॉप पे आके आप क्या करो, आईडी कार्ड करके एक ये है, इसमें इधर क्लिक करके आईडी कार्ड में आ जाओ। आईडी कार्ड में आके इधर मैं पेस्ट कर लेता हूँ। इधर क्या है, नंबर ऑफ फोटोज क्या है, ये सब फोटोज है आईडी कार्ड में आ गए। ओके, ये सब क्या है, पासपोर्ट को क्रॉप किया हुआ है। पासपोर्ट का साइज क्या है, thirty five M M by forty five M M को थ्री हंड्रेड रेजोल्यूशन के साथ क्रॉप करके रखा हुआ है। सबका फाइल का नेम क्या है, नंबर से रखा हुआ है, वन टू नंबर दिया है, वन टू थ्री ऐसे नंबर दिए है। और जो एक्सेल में हम शीट बनाए थे उधर भी फोटो में हमने क्या दिया है, वन टू थ्री करके ऐसे नाम दिया हुआ है, लेकिन उधर हमने एक्सटेंशन टाइप किया है वन डॉट जे पी जी करके और two dot J P G, three dot J P G करके टाइप किया है। इधर आपको सिर्फ नंबर देना है। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी हमारा क्या काम क्या हुआ, अभी आ, पहले कार्ड बन गया, डाटा शीट बन गया और उसके बाद क्या है हमारा फोटोज भी प्रिपेयर हो गए। अभी इतना होने के बाद अभी इस फाइल को, अभी देखो एक बार मैं इस फाइल को क्लोज कर देता हूँ। अभी क्या है, फाइल ओपन बोलो, ओपन बोल के आप क्या करो, इधर आपका अभी इसमें क्या है, आईडी कार्ड में हमारा पी एस डी फाइल इधर सेव्ड है। इस फाइल को ओपन कर लेता हूँ। इसको ओपन करके अभी मैं क्या करता हूँ, अभी इसमें पहले क्या है, इमेज में आता हूँ। इमेज में आके वेरिएबल है, डिफाइन करके है। अभी इसमें आने के बाद अभी लेयर क्या है, फ़ोन करके है। अभी इसको एक बार क्लिक करो आप, पहले फ़ोन लेता हूँ। इधर देखो टेक्स्ट रिप्लेसमेंट करके है, इसको क्लिक करना है। जो इधर है वही सेम टाइप करना है। इधर इधर क्या है, फ़ोन करके टाइप करता हूँ।
ओके, बिल्कुल स्पेलिंग वगैरह चेंज नहीं होना है, मिस्टेक नहीं होना है। डिवीजन करके है। नेक्स्ट इधर फिर से क्लिक करो, क्लिक करके आप क्या करो, डिवीजन कर लो। डिवीजन करने के बाद रोल नंबर करके है, इसको भी क्या ऐसे रोल नंबर लेता हूँ। रोल नंबर लेने के बाद नेम करके है, इधर क्लिक करो, क्लिक करके इसको नेम बोल दो। नेम होने के बाद फोटो लेना है। इधर क्या है, पिक्सल रिप्लेसमेंट आता है। फोटो जैसे ही हम लेते हैं तब क्या है, पिक्सल रिप्लेसमेंट करके आता है। इधर आप क्या करो, इसको फिट रखना जरूरी है। जो साइज हमने पासपोर्ट में क्रॉप किया है वो आके जो ये साइज है इस साइज में वो ऑटोमेटिक फिट हो जाता है, हमको कुछ करने की जरूरत नहीं है, सब ऑटोमेटिक हो जाता है। ओके, सो अभी लेकिन क्या है, हर एक स्टेप को ठीक से फॉलो करना है, उतना ही फिट करके। अभी मैं क्या करता हूँ, इधर नेक्स्ट एड्रेस टू में आता हूँ। अभी क्या है, इधर एड्रेस टू करके टाइप कर लो, एड्रेस टू जो इधर है, इधर जो सिलेक्ट आप करते हो वही सेम इधर टाइप करना है। एड्रेस टू होने के बाद एड्रेस वन में आता हूँ। इधर क्या है, एड्रेस वन में आ जाओ, एड्रेस वन में आता हूँ। एड्रेस वन आके अभी क्या हो गया, सब कंप्लीट हो गया। इतना होने के बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट में आता हूँ। इधर नेक्स्ट क्लिक करो। नेक्स्ट क्लिक करने के बाद अभी क्या है, हमारा डाटा कहाँ है, उस फाइल में है। सो उसको इंपोर्ट करना है। इधर इंपोर्ट करके है, इधर इंपोर्ट पे क्लिक करो। क्लिक करके आप क्या करो, सिलेक्ट फाइल, सिलेक्ट फाइल। अभी देखो आईडी कार्ड के अंदर हमारा क्या है, इधर लिस्ट करके एक है, इसको डबल क्लिक करता हूँ तो ओपन हो जाता है। इसको आप ओके बोल दो। ओके बोलने के बाद देखो अभी इधर ये आ गया, इधर भी देखो डाटा, इधर फोटो भी आ गया, इधर नाम भी आ रहा है। अभी देखो नाम ऐसे बीच में करेक्ट आ गया, रोल नंबर है, डिवीजन है और फ़ोन नंबर है और फर्स्ट एड्रेस और सेकंड एड्रेस है। अभी देखो इधर थोड़ा ये प्रॉब्लम हुआ है, इस फॉन्ट को थोड़ा छोटा करना है। अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो आप जो पी एस डी का जो आपका फाइल है उसमें थोड़ा फॉन्ट का साइज छोटा करना है। ओके, अभी के लिए उधर चेंज कर लेते हैं। अभी मैं इसको कैंसिल बोलता हूँ। ओके, ऐसे करते वक्त कुछ प्रॉब्लम्स आपको आएंगे, तो ऐसा आए तो आपको क्या करना है, उसको चेंज कर लेना है। अभी इसको क्या है, ऐसे इसको कैंसिल बोलता हूँ। कैंसिल बोल के अभी जो ये है इसका फॉन्ट साइज इधर ही छोटा कर लेता हूँ मैं। अभी क्या है, एड्रेस टू, एड्रेस टू का फॉन्ट साइज क्या है, अभी मैं इसको टेन है, इसको एट कर लेता हूँ। ओके, और जो एड्रेस वन है इसको भी क्या है, ऐसे एट कर लेता हूँ। ओके, दोनों चेंज हो गए। अभी इस फाइल को आप क्या करो, कंट्रोल एस बोलो तो सेव हो गया। अभी इतना चेंज करने के बाद इमेज में आता हूँ। इमेज में फिर से आना है, आके इधर variables करके है, डिफाइन में आता हूँ, आके फिर से आपको क्या है ये सब चेंज करना है। अभी इधर क्या है, फ़ोन बोलता हूँ। फ़ोन होने के बाद आपको क्या करना है, डिवीजन बोलना है। सो अभी इसको क्या है, डिवीजन ले लिया। डिवीजन होने के बाद रोल नंबर है, सो इसको क्या करो आप इधर सेलेक्ट करके roll number R dot N O करके है। सो इतना होने के बाद अभी नेम करके है, इधर आके आप क्या करो, नेम बोल दो। नेम हुआ, नेम होने के बाद फोटो है। सो फोटो में क्या है, पिक्सल रिप्लेसमेंट करके है, इधर इसको सेलेक्ट करके फोटो बोलता हूँ, इसको फिट को रखना है। इधर अलग ऑप्शंस भी है, फिल वगैरह है, इसको फिट रखता हूँ। फोटो में आने के बाद एड्रेस टू, इधर क्लिक करो, क्लिक करके एड्रेस टू है। सो बाद में क्या है, एड्रेस वन है, एड्रेस वन करके है। इसको इतना रखने के बाद अभी क्या है, नेक्स्ट बोलता हूँ। नेक्स्ट बोल के इंपोर्ट करना है। इंपोर्ट करके आप क्या करो, इधर सिलेक्ट फाइल है, जो डाटा फाइल है, इधर आता हूँ। आईडी कार्ड में जो डाटा हमने सेव किया था उस फाइल को डबल क्लिक करो तो ये ओपन होता है। इसको ओके बोलो। ओके बोलने के बाद अभी देखो ये ये आ गया, ये पूरा एड्रेस भी आ गया आपको। इस तरह क्या है, फॉन्ट साइज वगैरह आपको जैसा चाहिए वैसे आप एडजस्ट कर सकते हैं। सो इतना होने के बाद इसको ओके बोल देता हूँ। इसको ओके बोलने के बाद ये फिर से निकल जाता है ऐसे। ओके, इतना होने के बाद अभी फिर से आपको क्या करना है, फाइल में आके अभी आप क्या करो, एक्सपोर्ट में आता हूँ। एक्सपोर्ट में आके डाटा सेट एज फाइल करके है, इसको क्लिक करो। जो भी आपने डाटा बनाया है उसको फाइल में सेव करके देता है वो। सिलेक्ट फोल्डर बोलता हूँ, कौन सा फोल्डर में है अभी। सो अभी देखो इसको अभी मुझे सिलेक्ट करना है। अभी इसको क्या है, मेक ए फोल्डर। अभी आईडी कार्ड के अंदर बनाता हूँ मैं। आईडी कार्ड को सिलेक्ट रखो, सिलेक्ट रख के क्रिएट न्यू फोल्डर बोलो। बोलने के बाद इसको क्या एक नाम देता हूँ, कार्ड्स करके नाम देता हूँ। कार्ड्स नाम देके अभी इसको क्या है, इस फोल्डर को ऐसे सिलेक्ट रख के ओके बोल देता हूँ। सो ओके बोलने के बाद अभी आपको क्या है, इधर डाटा सेट नंबर करके है, अभी फाइल नेम क्या लेना करके है, अभी जीरो वन जीरो टू करके ऐसे देता हूँ मैं। ओके, इस तरह क्या है नंबर्स ले लेगा वो। सो अभी ये क्या है, पी एस डी है, सिर्फ पी एस डी है इसके अंदर, पी एस डी है तो थोड़ा रीड होता है इससे, लेकिन बाद में उसको जे पी जी में कन्वर्ट कर सकते हो। वो कैसे करना है अभी आगे बता रहा हूँ मैं, ये इसी वीडियो में बता रहा हूँ। सो अभी इसको क्या है, ओके बोल दो आप। ओके बोलने से क्या है, वो सब अभी क्रिएट हो रहा है, ये आपको दिख रहा है अभी अभी ब्लिंक हो रहा है, यानी वो नेम भी आ रहा है, अपने आप नेम ले रहा है, रोल नंबर ले रहा है, डिवीजन ले रहा है, फ़ोन नंबर है, एड्रेस वन है, एड्रेस टू है, और जो फोटोज़ भी जो हो रहा है सब ऑटोमेटिक हो रहा है। इतना होने के बाद अभी स्टॉप हो गया, यानी सब कार्ड्स रेडी हो गए। अभी इधर मैं ऐसे इधर ओपन करके देखो आप, सो फाइल ओपन बोलता हूँ, इधर आके हम देखेंगे अभी क्या है, इधर आईडी कार्ड्स करके है, इसके अंदर अभी कार्ड्स है। सो अभी क्या है, इस तरह कार्ड्स आ गए। ओके, सो कार्ड्स को अभी क्या है, ये पी एस डी में बना है, तो इसको अभी मुझे क्या करना है, जे पी जी में कन्वर्ट करना है। ओके, इन सब कार्ड्स को जे पी जी में कन्वर्ट करना है। जे पी जी में कन्वर्ट करने के लिए क्या करता हूँ, फाइल में जाना है। फाइल में जाके आपको क्या करना है, इधर स्क्रिप्ट्स में आता हूँ, इसमें क्या है इमेज प्रोसेस करके है, इसको क्लिक करो। क्लिक करके आप क्या करो, सिलेक्ट फोल्डर करके है, सो फोल्डर को सिलेक्ट करना है। अभी हमारा फोल्डर कहाँ पे है, आईडी कार्ड के अंदर है। अभी ये कार्ड्स करके इसको सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके ओके बोलता हूँ तो वो ले लेता है पाथ, हो यानी कार्ड्स का पाथ ले लिया। सो अभी जो जे पी जी करके सेव करता है उसको कहाँ रखना है, उसको भी एक फोल्डर करता हूँ, सिलेक्ट फोल्डर करता हूँ। अभी क्या है आईडी कार्ड करके है हमारा फोल्डर है। सो इसमें क्या है कार्ड्स करके है। अभी आईडी कार्ड में ही एक नया कार्ड बना, एक फोल्डर बनाता हूँ मैं, मेक न्यू फोल्डर। नहीं तो आईडी कार्ड को सिर्फ सिलेक्ट कर लो, जे पी जी करके अपने आप नाम ले लेता है वो। सो इसको आईडी कार्ड को सिलेक्ट करके इसको ओके बोल देता हूँ, ओके बोल के रन बोल देना आप। सो अभी क्या है जो भी पी एस डी फाइल है उस सबको ओपन करके वो अपने आप क्या है जे पी जी में उसको सेव कर रहा है। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। लेकिन ये थोड़ा ध्यान रखो आप, ये थोड़ा फॉन्ट बड़ा हो गया। सो फॉन्ट अपने हिसाब से आप रख लो, तो थोड़ा छोटा रखना है, ये बहुत बड़ा हो गया इसलिए कुछ जगह पे वो एज तक जा रहा है। ओके, कुछ जगह पे क्या है बहुत एज तक जा रहा है, तो नेम का जो फॉन्ट है उसको थोड़ा छोटा कर लेना आप। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। जो भी काम है पूरा ऑटोमेटिक हो रहा है। अभी ये इतना होने के बाद अभी हमको क्या है वो अप्स भी हम अपने आप आ जाता है। नंबर ऑफ कॉपीज क्या है, अभी ये सब आईडी कार्ड्स क्या है एक ही शीट में उसको भी हम ऑटोमेटिक बिठा सकते हैं। वो कैसे करना है वो अभी बता रहा हूँ मैं आपको। अभी देखो ये थोड़ा ध्यान रखो, अभी मैं देख रहा हूँ कि ये थोड़ा नेम वगैरह सब बाहर आ रहा है, तो नेम का फॉन्ट थोड़ा साइज बड़ा हुआ है, उसको छोटा कर लो आप। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी मैं इसको फाइल में आके ओपन करता हूँ। जो जे पी जी है अभी इधर देखो जे पी जी करके एक फोल्डर बन गया। अभी इधर क्या है ऐसे आगे सब कार्ड्स बन गए। अगर आपके थाउजेंड्स ऑफ फाइल्स है तो आप आराम से ऐसे बना सकते हैं। एक ही आप ध्यान रखना है कि फॉन्ट का साइज थोड़ा ठीक से लेना है। ओके, इधर कुछ जगह पे वो फॉन्ट्स बाहर जा रहे हैं, ओके, उसको आप थोड़ा ध्यान रखना है। सो अभी इसको क्या है इधर है, इसको कैंसिल करता हूँ। अभी क्या है फाइल में आके इधर आ जाओ, ऑटोमेट में आता हूँ। ऑटोमेट में क्या है कॉन्टैक्ट शीट करके है, इसके अंदर आके आप क्या करो, अभी इधर क्या है सोर्स इमेज, सोर्स इमेज कहाँ है, फोल्डर करके है, फोल्डर रखो, चूज करो, स्टॉप पे आईडी कार्ड करके है, इसके अंदर जे पी जी करके फोल्डर है, इसको लेके ओके बोलता हूँ। सो अभी ये क्या हुआ, जे पी जी फोल्डर सेलेक्ट हो गया। सिलेक्ट होने के बाद अभी क्या है यूनिट क्या है सेंटीमीटर में है। ये टोटल शीट अभी मैंने इसमें कैलकुलेट किया है कि अभी आपको इसमें गैप चाहिए तो आप इधर गैप रख सकते हैं, अभी मैंने गैप नहीं रखा है। ओके, अभी इसका साइज है, अभी विड्थ में क्या है फाइव कार्ड्स आएंगे, हाइट में क्या है सिक्स कार्ड्स आएंगे। उसके हिसाब से मैंने कैलकुलेट करके ये साइज दिया हुआ है thirty two point four by thirty two point four by forty two point five centimetre है।
ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। हाँ, अगर आपका कार्ड कार्ड का साइज जैसा है आप वैसे एडजस्ट कर सकते हैं। रेजोल्यूशन थ्री हंड्रेड रखा है, मोड को आर जी बी रखा है। ओके, अभी इसमें क्या है पैटर्न, अभी ये क्या है फ्लैटन ऑल लेयर्स करके है, इसको एक्टिव रखा है। सो अभी इसमें क्या है, ये भी सिक्स बाय, अभी कॉलम्स क्या है सिक्स है, रोज क्या है फाइव है। ओके, इस हिसाब से रखा है। अभी इन सबको क्या है जीरो रख लो, यानी सिक्स फाइव ज़ा थर्टी कार्ड्स क्या है इसके अंदर एक शीट में आ जाते हैं। सो अभी इसको क्या है सिर्फ क्या है ओके बोल देता हूँ। ये अगर एक्टिव रहता है डिफॉल्ट में, इसको निकाल देना है, नहीं तो फाइल नेम लेने लगेगा। ये थोड़ा ध्यान रखो आपका। Use file names and caption बोले तो अगर आपको फाइल का नाम चाहिए तो नाम दे सकते हैं, लेकिन कार्ड में हमको होना नहीं पड़ता है। सो इसलिए अभी मैं इसको निकाल देता हूँ। निकाल के आप क्या करो, ओके बोल दो। सो ये भी अभी क्या हो रहा है, अभी देखो एक एक कार्ड करके वो पूरा अरेंज करके आपको दे रहा है। ये क्या दो बार आप बैठ के आराम से बैठ के आप इसको फर्स्ट से लेके एंड तक देख के आप करेंगे तो बहुत आसानी से क्या है मैक्सिमम वर्क का है बहुत कम समय में आप बना सकते हैं। और इस वेरिएबल्स को क्या है अलग अलग जगह पे भी आप यूज कर सकते हैं। ओके, अभी देखो ये बन रहा है। अभी अभी मैं ये डेस्कटॉप डेस्कटॉप पे आप बनाएंगे तो बहुत फास्ट से बनता है। अभी मैं लैपटॉप पे बना रहा हूँ तो इसीलिए क्या है थोड़ा स्लो होता है। सो थोड़ा हायर एंड मशीन आपका है बोले तो और भी फास्ट से बन जाता है। अभी देखो जितने फोटोज है उतने फाइल्स इधर बन रहे हैं। अभी देखो इधर एक फाइल हो गया, अभी नेक्स्ट फाइल इधर आ गया हो। ओके, ऐसे नंबर ऑफ फाइल्स बन जाएंगे। बाद में क्या है उसको आप सेव करके प्रिंट के लिए आप भेज सकते हैं। ओके, अभी देखो ऐसा आ गया। अभी ये देखो ऐसा आ गया। अभी देखो सिंगल लेयर है। ओके, यानी जे पी जी करके आप सेव करके आप प्रिंट के लिए भेज सकते हैं। अभी मैं इसको थोड़ा जूम करके आपको दिखाता हूँ। अभी देखो ऐसा आ गया। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी देखो सब लोग सब कार्ड्स क्या है ठीक से आ गए। एक ही ध्यान रखना है कि फॉन्ट का साइज थोड़ा ठीक से रखना है। ओके, ये आपको समझ में आ गया। ओके, अभी इसको आप क्या है जे पी जी में सेव करके आप प्रिंट के लिए भेज सकते हैं। ओके, अभी देखो दूसरा शीट क्या है, अभी ऐसा आ गया। अगर आपका थाउजेंड्स में इमेज है तो नंबर ऑफ शीट क्या है ज़्यादा बन जाएंगे। ओके, अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।